बच्चों की नाक बहुत बहती है बार बार सर्दी होती है बार बार जुकाम होता है बागबटी जी कहते हैं कि नाक बह रही हो सर्दी बहुत हो जुकाम बहुत हो तो गोमूतर तो नहीं कहा उन्होंने गोगरत कहा गोगरत मने गाय का घी एक एक मून नाक में डाल दो सर्दी जुकाम ऐसे गायग होगा जैसे गधे के सिर से सींग, गाय का घी, अच्छा आपको नीद नहीं आती, अच्छी नीद लेनी है, बढ़िया नीद लेनी है, डीप स्लीप लेनी है, रात को एक एक बून गाय का घी नाक में डाल के सो जाओ, बहुत गहरी नीद आएगे. आपको खराटे बंद करने हैं, बहुत लोगों को खराटे आते हैं रात को सोते समय, सोने वाला तो नहीं जानता, पड़ोसी जानता है कि क्या तकलिफ होती है, तो जिनको भी खराटे बहुत आते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी दवा में बता के जा रहा हूँ, गाय का भी उपयोग है, औशदी के रूप में गोंग उतरका, अब आता हूँ, बाल जड़ते हैं बहुत, बहुत सारी बहने शिकायत करती हैं, बाल जड़ रहे, तो गाय के दूद का दही बनाओ दही, दही को तावे के बरतन में रख दो, पांच-छे दिन रखा रहने दो, फिर ह हरा हरा हो जाएगा, फिर उस दही को बालों में लगाओ, एक घंटे के बाद बाल धो दो, शीका काई से, शैम्पू से नहीं, शीका काई से, हफते में चार बार कर सकते हैं, और बाल तूटना एक ही हफते में बंद हो जाते हैं, एक ही हफते में, कई बहनों ने तो मुझे पता है राजी भाई हमने तो एक ही बार किया था उतने में भी बंद हो गए अच्छा बविश्य में बाल ना तूटें अच्छे रहें दुरुस्त रहें तंदुरुस्त रहें तो महिने में एक बार या नहीं तो महिने में दो बार गाय के मूत्र से बाल दोलो बहुत अच्छा कंडीशनर है नेचुरल औरगेनिक कंडीशनर है गाई का मूतर तो जैसे आप कंडीशनर यूज़ करते ना उसकी जगे गो मूतर यूज़ कैसे करें गाई के मूतर में थोड़ा पानी मिला दे ना और जैसे conditioner यूज़ करते हैं वैसे कर लेने और आगे बढ़ता हूँ बच्चों की पसलियां बहुत तकलीफ की स्थिती में हो बच्चों की आप कई बार महसूस करते हैं न उनको बलगम जमा हो गया कफ जमा हो गया तो ऐसे बच्चों को एक चमच गो मूतर पिला दो एक ही दिन के बाद वो सारा कफ उतर जाएगा आपको पीना है तो आप भी पीलो आदा कप तक पी सकते हैं फिर उसके बाद मूतर पिंड के जितने भी रोग हैं मूतर पिंड के रोग आप सब समझते हैं किड्नी के फेलियर के और किड्नी के तकलीफ के ये सब में बहुत अच्छी दवा है गो मूतर उप्योग करो गाये का मूतर आदा कब किड्नी फेलियर के सब केसिस में आप उप्योग कर सकते हैं मूतर के कोई भी रोग में उप्योग कर सकते हैं पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है, गोमुत्र पीना शुरू करो, खुल के आएगा, पेशाब में जलन होती है, गोमुत्र पीना शुरू करो, जलन बन, पेशाब कई बार लाल रंका आता है, गोमुत्र पीना शुरू करो, नॉर्मल कलर होगा, मुत्र के लगबग 22-23 रोग इसके ले गुमूत्र से ठीक होते हैं फिर आपको कबजियत बहुत है पेट साफ नहीं हो रहा है तीन दन गुमूत्र पीलो आधा-धा कप चौथे दिन से एक दम पेट साफ हो गुमूत्र इक दम पेट साफ हो फिर आपके शरीर में बीसियों रोग हैं वात के कफ के पित के आप उसमें उप्योग कर सकते हैं पित के रोगों के बारे में बागबट जी की एक बात याद रखना कि गोमूत्र पित के रोगी जब भी लें तो वो घी का उप्योग जादा करें पित के रोगी पित के रोगी आप समझते हैं यह लोग अगर गोमूत्र पिये पित्र ठीक करने के लिए तो घी जादा खाएं बस इतना ही निवेदन है उनका बाकी वात और कफ वाले तो कुछ भी करें तो बाल में उपियोगी शरीर में गोमूत्र की मालिश करो आप तो आपकी तवचा पर जितने भी सफेद सफेद धब्बे हैं न सब चले जाएं आँकों के नीचे डार्क सर्किल है रोज सुबह ऐसे ऐसे गोमूत्र लगा लिया करो डार्क सर्किल चले जाएंगा खाज हो चैनल सब्सक्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंड्रोइट एप डाउनलोड करना ना भूले